अभी तक यहां पर नहीं आया है तो मैं बता देना चाहता हूं कि बिजली बिभाक अलापर भाई ऐसा इस घर का मातम बना दिया कि आज इस घर में रात में पिसाब्ष करने पर देख रहा है हमारे सामने एक घर के सामने में यह निक मरते है और यह लिए दुझा बच्झे में निकलता है आज वो इस दुनिया में नहीं रहे और उसका कारण ये है कि बिजली बिभा का लापरवाई देखे कितना है कि यहां पे बिजली को तार के लिए यहां पे खंबा के बदले यहां पे एक लकरी का खंबा दिया गया था जिसके कारण की आंधी के कारण यह खंबा गिर जाता है और इसमें वेक्ति जो है कि अपने चपेट में आ करके इनकों मिर्तियू हो जाती यहाँ पे देखिए उनके परिवार के लोग का रोरों के बुरा हाल हो गया है पुरा रोर हैं और यहाँ जो है यह पूरे गाउं का जो है कि एक ऐसा वेक्ति थे जो कि सबसे हेल मेल रखते थ सबसे सबको खुश रखते थे और आज जो है कि यह इस दुनिया में नहीं रहे यहाँ पे पूरे गाउं का लोग मातम चाय हुए है पुरा गाउं का लोग यहाँ पे देखने आ रहे हैं लेकिन अभी तक बता दे कि पुलीस परसासन यहाँ पे नहीं पहुची है और पुल सब्सक्राइब कर चुके हैं अभी तक नहीं आ रहा है यहाँ पर तीन घंटा हो चुका है लेकिन अभी तक परसासन यहाँ पर कुमकरन की नीन सोई हुए है यहाँ परशासन जो देखने के लिए भी अभी तक नहीं आया है यहाँ पे गाओं का लोग वेट कर रहे हैं जल्दी से परसासन आएगा इसका किरिया करम के लिए आगे जो एकी कार क्या जाएगा लेकिन यहाँ पे नहीं आ रहे हैं और यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रेसान ही यह है कि जब तक परिवार को थोड़ा सा राहात होचके देखिए किस परकार से यहां पर यह वेक्ति कल तक खुशाल थे हसते खेलते नजर आ रहे थे यहां पर अपना काम करते नजर आ रहे थे उनके दरवाजे पर दोगो भैस है जिसको कि वो पालते थे और उसी से अपने घर का भरन पोशन करते थे लेकिन आज यह वेक्ति जो है कि अपने परिवार से बिछर चुके हैं और उसका कारण एक ही है एक मत्र कारण है बिजली बिभाग का लापारवाही और यहां पर बिजली बिभाग जो है कि अपना टेक्स असुलने के लिए लोगों को जेल में भी देने के लिए त पुलिस परशाशन देखने के लिए भी नहीं आया है, देखें इनका कुछ घर के लोग है, इन लोग से बात करेंगे, देखें किस परकार से रोरो के बुरा हाल हो गया है, इधर आई है, कैसे हुआ है, आफी का पती था, कैसे हुआ है, पिसाब करने के लिए बाराया है, रात यानि 2 दिख लिए यह एगार हो गी और जो कि बारी ऑपी समय का मौसम ता रात में बारीश हो रही थी और कुछ अंधी भी आई हुई थी जिसके कारण की यहाँ पे तार उसके घर के सामने में गिर जाता है और यह तार में उस वहकती का गला सट करके मौत हो जाती है। देख लिजे यहाँ के कुछ ग्रामीन लोग है, आप लोग इसी गाउं के हैं। नहीं हैं। इस गउ कै नहीं है हम तो यहां पोन से रहते हैं यह लगता दो कैसे हुआ है जुनते हैं तो रात्स पेशा पर करने के लिए बाहर गि दिश्य qd उसी में सठ गया और आप also our तो आदमी लाठी से तार में मार्णा यह कैसे हुआ था या बताएंगे आपको पता है कैसे हुआ था तार को छू लिया कि कैसे सट गया उसको हम लोग कितनों लाठी मारे नहीं छोड़ा पाए हमको तो कमजोर थे ही मेरा भाई लोग बाद माया तब ठर विचारे सोट कर लिय शब्रक्तार में लाठी मारने के बाद भी नहीं छोड़ाँ पाएं हम थे यह से नहीं सब्सक्राइब बिजली विभा का इतना लपरवाही के विषाय में आप कुछ बोलना चाहेंगे जिस ब्रश लोग गरीब आजमी का यहाल हुआ कि बिजली विभा के लपरवाई के कारण ही ऐसा हुआ उसके घर में कौन कान एक परिवार में परिवार में दो थो लड़का है अभी छोटा-छोटा है एक तो गया है परदेश लेकिन वह चारे क्या कमाता है ने कमाता हमने जा एक ही चिराग ये घर में था मनोज यादव जो कि अपने बच्चे को पाल पोस्ट करके बराक करने के लिए अभी परिश्रम ही कर रहे थे अभी जो है कि देख लिजे ये भाईश दोगों पाले हुए थे जिनको पोस्ट करके जिनका दूद बेच करके अपने बच्चे को पर लिखा करके एक उजवल भविस उसका बना सके आज वह इस दुन्या में नहीं Cambodia इस प्रकार से यहाँ पर पॉल देने के लिए आहे रहते तो आज यह धुर थे जिवित रहता है और यह वेयकती में इन seperti यहां ठेक data का जाता हूं कि प्र्षासन किन पर करी ड्रकार जिसfed की आताए तो मैं बताँ इना चाहता हूं कि प्रषासन किस परकार से कंव्करांड के नीन में सोही वी प्र्षासन किन्या घ्री लिके जिक यहां पर परशासन की कॉल करने पर यहां पर नहीं पहुचता है तो आगे आप लोग क्या कहना चाहते हैं कुमेंट बॉक्स में लिखाएंगे वीडियो को सेयर करेंगे ताकि इस गरीब परिवार को इंसाफ मिल सके जहीं जहें भारत